hello doston, your welcome to our YouTube channel Gopal Sharma show. इस video mein doston हम बात करने वाले हैं कि third semester Ke Jo examination form है उनको कब तक रिलीज़ किए जाएंगे या फिर करंट या एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है आपके third semester Ke admission form या examination form को रिलीज़ करने की। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो फिफ्थ semester के examination form या admission form है इनको रिलीज़ कर दिए गए हैं। केवल यहाँ पे दोस्तों अभी एक कोर्स रह गया बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस, इसको भी छोड़कर जितने भी कोर्स हैं उन सभी के कोर्सों के फिफ्थ semester के जो examination form है उसको रिलीज़ कर दिया गया है। बात करेंगे दोस्तों आप किस तरह से आपके जो examination form कब रिलीज़ किए जाएंगे third semester के। अगर दोस्तों आपको अपने examination form को फिल करने के स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शन चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दी जाएगी। तो अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या चैनल पर आप, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो ऐसे ही आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों जितने भी third semester के स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पे कन्फ्यूज़न हो रही है कि, कि उनके third semester के examination form कब रिलीज़ होंगे, क्योंकि दोस्तों उनके जो एग्जामिनेशन है इनको होने में केवल एक ही महीना रह गया है और एक महीने के बाद इनके एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं। और जबकि यहाँ पे दोस्तों आप देखो देखा जाए तो आपके जो फिफ्थ semester के स्टूडेंट हैं इनके फिफ्थ semester के जो examination form है इसको रिलीज़ कर दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे SOL का जो डिपार्टमेंट अब बात करें SOL के डिपार्टमेंट की, तो इनके जो आपका examination form है third semester का, ये आपके एक महीने के अंदर ही आपका जो examination form है उसको भी फिल करवाना है, आपके एडमिट कार्ड को भी रिलीज़ करवाना है। सब चीज़ दोस्तों आपको एक महीने के अंदर ही प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे admission form की बात की जाए कि आपके जो admission form है कब तक रिलीज़ किए जा सकते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों जो third semester के examination form है ये इसी वीक से स्टार्ट हो सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे कंफर्म न्यूज़ दी जा रही है कि आपके जो third semester के admission form है जिसमें आप अपने third semester के सब्जेक्ट चूज़ करेंगे वो इसी वीक से स्टार्ट होने वाले हैं। अब यहाँ पे दोस्तों जो third semester के स्टूडेंट हैं जब भी इनके फॉर्म को रिलीज़ किया जाएगा आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया जाएगा किस तरह से आपको अपने examination form को फिल करना है, और जब भी रिलीज़ किया जाए तो दोस्तों उसके बाद ही आपको फिल करना है। मीन्स दोस्तों जब भी आपके जैसे आज अगर आपके फॉर्म रिलीज़ होते हैं तो आपको दो से तीन दिन बाद ही उसको फिल करना है, क्योंकि फॉर्म में काफ़ी ग्लिचेस आपको देखने को मिलेंगी।